हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Welcome unique study official. मैं हूँ राज और हम पढ़ रहे हैं Unit 2। Unit 2 में आज हम पढ़ने वाले हैं price determination in terms of demand and supply. Market में जो प्राइस होती है वो एक्चुअली में कैसे डिसाइड होती है वो आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसको हम समझेंगे Demand and Supply की मदद से, ताकि हम एक अच्छी तरीके से ये टॉपिक को समझ पाए, ठीक है। तो पहले टॉपिक्स देख लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स हमको पढ़ने हैं या फिर यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम में लिखने हैं। तो आपको लिखना है फर्स्ट मार्केट प्राइस, तो ये आज देख लेंगे हम इस लेक्चर में। फिर देखेंगे कि क्या डिमांड ही प्राइस को डिसाइड करती है या नक्की करती है, ये देखना है। क्या सप्लाई प्राइस को डिटरमिन करती है, क्या अकेली सप्लाई ही प्राइस को नक्की कर देती है, तो ये भी आज देखेंगे। तो फिर नेक्स्ट देखेंगे हम कि एक्चुअली में प्राइस डिटरमिन कैसे होती है मार्केट में, ठीक है। ये चारों टॉपिक आज के लेक्चर में देख लेंगे। फिर नेक्स्ट टॉपिक आता है presentation through schedule and graph, ये नेक्स्ट लेक्चर में देख लेंगे। फिर effect of demand and supply on price, तो ये जो है वो आने वाले लेक्चर्स में देख लेंगे, ठीक है, ये दो टॉपिक, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम मार्केट प्राइस पे चलते हैं। तो मार्केट प्राइस एक्चुअली में होता क्या है, आपने अगर ध्यान से देखा होगा या अगर ऑब्जर्व किया होगा कि आपकी जो नज़दीक की दुकान है वहाँ पे आप जाते हो एक पार्ले जी का पैकेट परचेज़ करने के लिए, ठीक है। तो आप जाते हो, एक पैकेट परचेज़ करते हो और उसके लिए आप पाँच रुपये पे करते हो, ठीक है। मैं छोटे पैकेट की बात कर रहा हूँ, पाँच रुपये आप पे करते हो। तो कभी ना कभी आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आया होगा कि ये पाँच रुपये है वो एक्चुअली में कैसे डिसाइड हुआ होगा, ठीक है। तो वो आज हम सीखने वाले हैं। और मार्केट प्राइस की डेफिनेशन की बात की जाए तो ये जो पाँच रुपये आपने पे किए हैं वही क्या है, वही एक प्रकार की मार्केट प्राइस है, ठीक है। मार्केट प्राइस और कुछ नहीं है। अब जब मार्केट में जाते हो, कोई चीज़ परचेस करते हो, उसके लिए पैसे पे करते हो, this is the market price, ठीक है। यही आपके बुक में भी लिखा है, ठीक है। तो ये सारा जो लेक्चर्स होने वाले हैं वो एग्जैक्ट मैं आपकी बुक से ही लेने वाला हूँ, ताकि अगर आप फिर से घर पे रीड करो तो आपको कुछ दूसरा नज़र ना आए, ठीक है। आपको लगे कि यस ये तो मैंने पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो मार्केट प्राइस आपको समझ में आ गया। अब हम चलते हैं सेकंड टॉपिक पे, जो है does the demand determine price, ये क्वेश्चन मार्क है, यानी कि क्या डिमांड इकलौती प्राइस को नक्की कर सकती है, ये क्वेश्चन मार्क है। और जनरली लोग जो होते हैं वो यही सोचते हैं कि डिमांड प्राइस को नक्की करती है, यानी कि कैसे कि अगर डिमांड इंक्रीज़ हो जाती है तो उसके कारण प्राइस भी इंक्रीज़ होगी, ये लोग ऐसा सोचते हैं।
कैसा ये सब होता है मैं आपको एग्जांपल दूंगा तो आपको भी ऐसा लगेगा कि डिमांड ही प्राइस को डिटरमिन करती है, ठीक है। तो ये जो एग्जांपल है मैंने ट्वेल्थ में भी दिया था, अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो और Unique Study Official के lectures देखे होंगे तो आपको ज़रूर से याद आ जाएगा। तो एग्जाम्पल कुछ ऐसा है, सपोज़ करो ये एक गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स है, अपने जेठालाल की दुकान, और वहाँ पे बहुत सारे लोग टीवी परचेस करने के लिए आ जाते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोगों को टीवी चाहिए। अब जेठालाल की जो दुकान है वो छोटी सी है और पचास सौ लोग आ जाते हैं टीवी परचेस करने के लिए। अब उस हालात में जेठालाल भाई क्या करेंगे, अपनी जो टीवी की प्राइजेस है वो इंक्रीज़ कर देंगे, क्योंकि ज़्यादा लोग परचेस करने के लिए आ रहे हैं तो एज अ रिजल्ट उनको प्राइस इंक्रीज़ करनी होगी, ठीक है। और इसका, और इसका एक एग्जैक्ट ऑपोजिट केस ले लेते हैं कि आपको भी ये ख्याल आया होगा कि हम किसी चीज़ को ख़रीदना ही बंद कर दें, हम उसको परचेस करना ही छोड़ दे, तो एज अ रिजल्ट क्या होगा, जो चीज़ बेच रहा है यानी कि सेलर, उसको अपनी चीज़ की प्राइस कम करनी ही पड़ेगी, उसके अलावा उसके पास कोई रास्ता नहीं है, ठीक है। तो ये जो चीज़ है वो हमारे दिमाग में आती है, यानी कि डिमांड इंक्रीज़ हो जाती है तो प्राइस भी इंक्रीज़ होती है, और डिमांड डिक्रीज़ होती है तो प्राइस भी डिक्रीज़ होती है, ठीक है। तो ये चीज़ आती है हमारे दिमाग में, लेकिन ये जो चीज़ है वो रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि अगर आपने लॉ ऑफ डिमांड पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा कि डिमांड एंड प्राइस के बीच में इन्वर्स रिलेशनशिप होता है, ठीक है। उसके बारे में हम थोड़ा आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये जो चीज़ हमने कही कि demand increase price increase, demand decrease price decrease, ठीक है, तो इसके बारे में भी थोड़ा बात करते हैं। ये जो चीज़ है हमने कहा ये जो चीज़ है वो रॉन्ग है, इसके लिए हमने एक एग्जांपल भी लिया है कैसे रॉन्ग है। अब मैं एग्जांपल दूंगा तो आपको लगेगा कि यस सर ये रॉन्ग है, ठीक है। सपोज़ करो एयर, जो कुदरती हवा है वो, ठीक है, जो एयर है उसकी डिमांड कैसी होती है, ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि ये एक नेसेसरी चीज़ है, इसके बिना कोई भी लोग ज़िंदा नहीं रह पाएंगे। यानी कि दुनिया में जितने लोग हैं वो सभी के सभी एयर को डिमांड करेंगे। लेकिन क्या हम एयर के लिए प्राइस पे करते हैं? नहीं करते, ठीक है। एयर की डिमांड ज़्यादा है तब भी उसकी प्राइस क्या है, कम होगी या तो फिर नहीं है। मैं जो हॉस्पिटल में वो बाटले बाटले जो आते हैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे जो नेचर के द्वारा दिया गया जो एयर है उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसके लिए हम प्राइस पे नहीं करते। यानी कि जो हमने सोचा था कि डिमांड इंक्रीज़ होती है तो प्राइस इंक्रीज़ होती है, वो रॉन्ग है, ठीक है। तो इससे साबित हो जाता है कि डिमांड अकेला प्राइस को कभी भी डिटरमिन कर सकता नहीं है, ठीक है। अब जाते हैं हम थर्ड टॉपिक पे, ठीक है, आपकी बुक में इतना इतना ही लिखा है तो इतना इतना ही मैं समझा रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा डीप में मैं नहीं जा रहा। अब क्वेश्चन आता है कि क्या सप्लाई अकेला प्राइस को नक्की कर सकता है, तो इसके बारे में भी बात करते हैं। तो लोग जो होते हैं वो क्या सोचते हैं या क्या बिलीव करते हैं, लोग जो होते हैं वो ये सोचते हैं कि अगर मार्केट में सप्लाई ज़्यादा होगी, अगर मार्केट में सप्लाई ज़्यादा होगी तो as a result price decrease होगी, और सप्लाई कम होगी तो प्राइस इंक्रीज़ होगी। अब इसको समझाने के लिए एग्रीकल्चर सबसे बढ़िया एग्जांपल है। सपोज करो आलू जो है, आलू जो है उस, उसका जो प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, उसका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो जाता है, यानी कि मार्केट में उसकी सप्लाई इंक्रीज हो जाती है। और एज अ रिजल्ट क्या होगा, अभी जो आलू बने हैं उनको बेचने के लिए उनके दाम जो है, प्राइसेस जो है वो कम होंगे, यानी कि प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ, यानी कि सप्लाई इंक्रीज हुआ, और सप्लाई इंक्रीज और उसके कारण प्राइस डिक्रीज हुआ। कैसे हुआ हमको मालूम पड़ गया, क्योंकि प्रोडक्शन हुआ है, अब उसको सेल करना है तो प्राइस कम करना ही पड़ेगा। और इसको हम घड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स के माध्यम से भी समझ सकते हैं, ठीक है। जेठा भाई के पास 100 टीवी पड़े, लेकिन खरीदारी करने वाले टोटल 5 लोग ही है, 5 लोग ही है जो खरीदारी करना चाहते। अब जेठा भाई को ये 100 टीवी बेचने हैं तो वो क्या करेंगे, अपने जो प्राइसेस है टीवी के वो डिक्रीज़ कर देंगे, यानी कि सप्लाई इंक्रीज़ हुआ, टीवी बहुत सारे पड़े, उनका सप्लाई ज़्यादा है, तो उनको बेचने के लिए प्राइस कम करना पड़ता है, ठीक है। और रही बात सप्लाई अगर डिक्रीज़ हो जाता है तो वहाँ पे प्राइस इंक्रीज़ हो जाता है। कैसे कि सपोज़ आलू जो है उनका प्रोडक्शन हुआ ही नहीं, उसका फार्मिंग हुआ ही नहीं, और अब आलू के दाम उसके कारण ज़्यादा हो जाएंगे क्योंकि मार्केट में आलू है ही नहीं, ठीक है, मार्केट में आलू है ही नहीं, तो इसके कारण उसकी प्राइस ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो है ये लोग समझते हैं, लेकिन एक्चुअली में सप्लाई एंड प्राइस के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है। कैसा रिलेशनशिप? डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है, ठीक है। तो ये जो डायरेक्ट रिलेशनशिप थोड़ा आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी जो हमने कहा सप्लाई इंक्रीज प्राइस डिक्रीज, उसको थोड़ा रॉन्ग साबित करते हैं, ठीक है। लोग जो कह रहे हैं उनको बंद तो करवाना पड़ेगा ना कि ये नहीं होता है, तो वो पूछेंगे कि कैसा होता है, तो हम आंसर दे सकते हैं कि रुको भाई, हम कह सकते हैं कि रुको भाई मैं आपको समझाता हूँ कि देखो हमारे सिटी में कितने सारे बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, सैकड़ों बिल्डिंग्स होंगे, लेकिन उनकी जो प्राइजेज है वो सतत यानी कि कांस्टेंट इंक्रीज हो रही है।
यहाँ पे बिल्डिंग की जो सप्लाई है वो कैसी है, बहुत ज़्यादा है, लेकिन प्राइस फिर भी इंक्रीज़ हो रही है। तो ये तो आपने जो कहा कि सप्लाई इंक्रीज़ होती है और प्राइस डिक्रीज़ होती है, वो तो गलत है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को समझा सकते हो, ठीक है। तो ये हमने साबित कर दिया कि सप्लाई अकेला कभी भी प्राइस डिटरमिन कर सकता नहीं है। तो अभी आते हैं इस लेक्चर का लास्ट टॉपिक कि एक्चुअली में प्राइस डिटरमिन कैसे होता है, ठीक है। तो हमारे गुजराती में कहावत है कि एक हाथे ताली वागे नहीं, यानी कि ये डिमांड है, ये एक हाथ है, और ये सप्लाई है, ये एक हाथ है। तो ये अकेले हाथों से कभी भी ताली बज सकती नहीं है। तो इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे बेगा करना पड़ेगा, यानी कि मर्ज करना पड़ेगा, तभी हमको मार्केट प्राइस या प्राइस डिटरमिन हम कर सकते हैं, ठीक है। तो हम जानते हैं कि जो डिमांड है वो कैसा होता है कि अगर प्राइस इंक्रीज हो जाती है तो डिमांड डिक्रीज हो जाती है, और जब प्राइस डिक्रीज होती है तो डिमांड इंक्रीज होता है, ठीक है। ये चीज़ हमको पता है और ये चीज़ हमने पढ़ा है लॉ ऑफ डिमांड में। सप्लाई की बात की जाए तो सप्लाई आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, ठीक है, कि जब प्राइस इंक्रीज होती है तब सप्लाई इंक्रीज होती है, और जब प्राइस डिक्रीज होती है तब सप्लाई भी डिक्रीज होती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने इलेवेंथ में पढ़ी होगी। तो प्राइस डिटरमिन कैसे होता है कि ये जो दोनों है एक जगह पे क्या होंगे, इक्वल होंगे, यानी कि हम कह सकते हैं कि डिमांड जो है इक्वल टू सप्लाई होगा, और तभी ये जो केस होगा, ये जो पॉइंट होगा वो हमारा होगा प्राइस, ठीक है। तो ये जो पॉइंट मैंने बोला है वो कैसे फाइंड होता है ये हम सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में ग्राफ वाले टॉपिक पे, ठीक है। इसको हम ग्राफ और टेबल के साथ सीखेंगे ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है पूरा क्लियर हो जाए, ठीक है। और इसके बारे में जो नोट्स है वो आपको ये वीक तक मिल जाएगी, यानी कि यहाँ इस वीडियो लेक्चर से सात दिन के अंदर अंदर आपको ये जो नोट्स है वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो थोड़ी देर लगेगी क्योंकि मैं अभी लिख रहा हूँ तो थोड़ी देर लगेगी, और डेफिनेटली आपको नोट्स मिल जाने वाले बहुत अच्छी तरीके से। और, अ, मैंने जो नोट्स है बुक से ही लिखे ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। सिर्फ जो हार्ड वर्ड्स है उसको मैंने चेंज करके जो अच्छे अच्छे वर्ड्स है उनको इंटरप्रेट किया है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जलसा कर जाओ, आओ जाओ, बाय बाय।